Prabhat Khabar dot com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।
Punjab के पटियाला में दो समुदाय में झड़प हो गई। सड़क पर दोनों संगठन एक दूसरे के आमने सामने आ गए। बवाल इतना बढ़ा कि इस घटना में S H O समेत तीन लोगों के घायल होने की भी खबर सामने आ रही है। तलवारें भी लहराई गईं। झड़प के बाद इलाके में पुलिस बल तैनात कर दिया गया है और अब हालात नियंत्रण में है। Punjab के मुख्यमंत्री BhagwantMann का बयान भी आपको सुनना चाहिए, जिसमें उन्होंने कहा है कि पटियाला में जो भी हुआ वह दुर्भाग्यपूर्ण है। मैंने डी जी पी से बात की है और पूरे इलाके में शांति व्यवस्था बनी रहे इसकी कोशिश की जा रही है। मैं इस मामले पर कड़ी निगरानी रख रहा हूं और किसी को भी राज्य की शांति व्यवस्था को भंग करने नहीं दूंगा। Punjab में शांति सबसे महत्वपूर्ण है। अब आपके लिए यह भी जानना जरूरी है कि पटियाला में ऐसा हुआ क्या कि दोनों समुदाय के लोग सड़क पर आ गए। खबरों के अनुसार खालिस्तानी आतंकी gurpatwant singh pannu ने खालिस्तानी स्थापना दिवस मनाने का ऐलान कर दिया। शिवसेना बाल ठाकरे नामक स्थानीय हिंदू संगठन ने इसका विरोध किया और रैली निकालने का ऐलान कर दिया। पुलिस ने स्थिति को देखते हुए पहले भी किसी तरह के प्रदर्शन पर रोक लगा रखा था। शुक्रवार दोपहर जब हिंदू संगठन ने मार्च निकाला तो दूसरी तरफ Khalistan समर्थक ने इसका विरोध किया। इससे तनाव बढ़ा और फिर पत्थरबाजी और बवाल शुरू हो गया। दोनों तरफ से जमकर पत्थरबाजी की गई। बवाल को संभालने के लिए पुलिस पहुंची और दोनों पक्षों को रोकने के लिए फायरिंग की। वहीं तलवार लगने से एक पुलिसकर्मी भी घायल हो गया। gurpatwant singh pannu के खिलाफ राजद्रोह का मामला दर्ज किया गया है। पन्नू ने यह घोषणा की थी कि गुरुग्राम से लेकर हरियाणा के अंबाला तक सभी एस पी और डी सी कार्यालयों में खालिस्तानी झंडा फहराया जाएगा। पुलिस ने बताया कि पन्नू ने यूट्यूब चैनल पर यह घोषणा की थी। इस घटना के बाद पुलिस भी एक्टिव है। patiala के डी सी पी ने कहा कि कानून व्यवस्था की स्थिति को देखते हुए इलाके में भारी पुलिस बल की तैनाती की गई है।
Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।